हेलो फ्रेंड्स जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं यह एक MDF बोड है और यहां पर आपको MDF बोड ले लेना है जितनी मर्जी चाहें आपको बड़ा बनाना है उतना मर्जी आप बड़ा बना सकते हैं इसको और यह वीडियो में अकेले रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इस इसी कमी आयाती है जो कि मैं जादा पहले से कटा हुआ है तो यहां पर यह 29 सेंटीमेटर रह जाता है उधर मैंने 30 सेंटीमेटर का दिया है ठीक है टोटल आप पूर यहां पर ऊपर से नीचे तक आराम से देख लीजिए अब देखे जब आप इसको पूरी तरीके से नाप लें ठीक है ना जैसे कि चौकोर आप लें तो आपको अपना स्केल इस तरीके से रखना है और उसकी बाद एक लाइन ड्रो करनी है जिसकी मैंने यहां पर कर रखी है अब क्या करना है कि स्केल की मदद से इसका बीच का पॉइंट लेना है आपको तो उस कॉर्णर से और इस सेंटर मिल गया तो फिर क्या करेंगे आप यहां पर हमें लगाने एक चक्री जो की मार्केट में मिल जाती है मैं लेकर आया हूं से 70 रुपे की मुझे मिली है हो सकता है आपको सस्ती मिल जाया थोड़ी और 10-20 रुपे का अंतर पढ़ता है तो आग आप वीडियो में देख देख लेंगे उस चक्री को अब उसी के साइज का मैंने प्रकाल से इस गोले को बनाया है तिक जैसे कि आप यहां पर पूरा देख रहे हैं ना मैं सेंटर से लेकर एक डम उतने ही बड़ा उसको गोला बना लिया जितनी वड़ी मेरी चक्री है अब मैं क्या करूंगा यहां अब आपको यह करना है इसमें कि चक्री लगाने के बाद यहां से यहां तक आयाता है अब यहां पर हमको जिसे एक सेंटी मेटर के लगानी है दो सेंटी मेटर पर लगानी है तो वह आपको देख लेना है और उससे पहले हमें चाहिए इसका यह दोनों आपको देख पा रह तो उसको करने के लिए प्राइन की जूरूत पढ़ेंगे तो मैं आपको फिर से प्रकाल आपको इस तरीके से ले लेनी है और यहां पर से एक दम चाप मार देना पूरा जायमिती तो पड़ी होगी आपने तो मुझे मालों अपने पड़ी होगी नहीं पड़ी तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है आपको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूं आप उसमें समझ जाएंगे अब यहां पर हमने चाप मार दिया अब इस सेंटर से और इस सेंटर से हमें स्केल को मिला लेना है पूरा जो हमारा स्केल मैं मिला कर दिखा दे रहा हूं आपको अब जैसे स्केल को आप मिला लेंगे उसके बाद आपको फिर से पैंसिल से एक लाइन कर देनी है पूरी आप ज जीजिए उसके बाद अब आपके उपर depend करता है कि आपको LED कितनी कितनी दूर लगानी है एक सेंटीमेटर के लगानी है या दो सेंटीमेटर के लगानी है जितना बड़ा हो जाएगा उतना मैं खहूँगा आपको थोड़े थोड़े बढ़ा दीजेगा कोई दिक्कत नहीं आपको उपर depend करते है Razum पने आपको पहली बना कर दिक्षा दिया वैसे जाये जीमेटर यहां परल्ष यहां पर मैंने सेंटीमेटर गइप दीया है और उसके बाद यहां पर देख पा रहे हैं हमने लाइनिंग कर दी है यह इसलिए कि है कि बाद में कोई दिक्कत ना हो एक तरफ तो लगेंगी जो बड़ी बड़ी लाइन है इसमें 13-13 LED लग जाती है और जिदर जो की छोटी लाइन है उदर 9-9 LED लग जाती है अब यहां पर पूरा इसे काट लेंगे और काटने के बाद अच्छे तरीके से अब मैं आपको और आगे बता देता हूं जब आप उससे पूरी तरीके से काट लेते हैं तो यहां पर जो ध्यान देने वाली बात यह है फ्रेंड्स की जितना बड़ा आप बोर्ड लेंगे आपको उतना ही अपने यहां है eight उसके साफ से दीजेगा यहां पर मुझे जैसा मेरे ने वैसा ही किया यहां पर मेरे पास कमेंट आया था कि भी बोड के ऊपर ऐसी वीडियो बना कर दूँ तो मैंने बना कर दिने मुझे नहीं पता आपको जो पसंद आयेगी या नहीं आयेगी बुट मेरा जो भी करने काग अब यहां पर हमने ले लिया है नहीं कर दिया Ay tag बोड में च्छेद पहले बता दू यह 4 mm मौटा बोड है कार्ड बोड है तो इसमें बहुत टाइम लगया तो लगबग ऐस तरीके से च्छेद करने में मुझे गंटे से जादा लगया वो इसलिए क्योंकि मेरे पास ड्रिल मसीन तो है पर छोटा वाला छोटा जो ड्रिल होता है वो नहीं है तो उसमें से मैंने इसे पेचकस की मदद से किया तो जिससे आप देख पा रहे हूंगा यहां पर जो छेद है मैंने सबलग बग कर दिये एक घंटे के अंदर अब यहां पर हमें लगानी है इसमें LED तो वो कैसे लगाएंगे वो भी मैं आपको दिखा देता ह तो जैसे-जैसे मैं आपर करता हूँ माइनस एक तरफ प्लस प्लस एक तरफ कर दे ना हो तो भीके ना इस तरीके से लगालें मैं example के लिए हम पर आपको समझ जाे है आप उसी तरीके से पूरी तरीके से बता कर दिखा रहा हूं और दिखा भी आ हूं आप समझ जाएंगे यह आप इस तरीके से, ठीक है मायनस हमने एक तरफ कर लिया है और जो प्लस है वो उपर की तरफ है और जो मायनस है वो नीचे की तरफ है इसी स्यूक्वेंस में मैंने सारी LED इसको लगाया है यह RGB LED है रेड, ग्रीन, ब्लू इसमें जो है colors है इसके स्यूक्वेंस अल्रेडी बने हुए होते हैं हमें यहाँ पर कोई और IC लगाने की जूरूत नहीं पड़ती है अब रही आपको दिवाली आ रहे तो मैं दिवाली के आपको देने वाला हूँ चेजर के ऊपर तो वी वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी लेकिन इस वीडियो को एंजवा कीजिए ठीक है जब तक और यह वीडियो काफी अच्छी है आपको एंड में जब आप देखेंगों तो काफी लाजवाब लगेगा तो यह जो चक्र पर कोई भी आपको रेड पसंद है तो आप पर रेड भी लगा सकते हैं तो इस चक्री की जगह पर टोटल पूरा जो गोला किया है यहां पर गोले में पूरा रेड कर दीजिएगा तो काफी अच्छी लगने लग जागा अब देखें हाँ पर हमने जो टांग मोड दी है व को आपास में जोड़ देना है ऐसी ही हमें सारी LEDs को जोड़ते जाना है तो जैसे कि मैं आपको जोड़ कर दिखा देता हूँ ये दोनों जो point है वो minus minus के point है और जो सामने ख़ड़े हुए point है वो वाले plus के point है तो ऐसी ही मैंने sequence में आपको जोड़ते चले जाना है आपकी जो minus के point है सभी minus के point को एक जगा जोड दीजेगा और फिर सभी plus के point को एक जगा जोड दीजेगा और उसके बाद उसमें power देदीजेगा simple इस तरीके से आपको करना है और फिर आपको कोई इटेंशन लेने की ज़रूवत नहीं है हर चीज आप आराम से इसे कर लेंगे और जैसे मैंने बना लिया तो आप भी बना सकते यह मैंने पूरा वीडियो एक दिन में रिकॉर्ड किया है मतलब बनाया है फिर रिकॉर्ड भी किया है साथ ही साथ फिर मैंने हर चीज की है तो जब आप समझ सकते हैं मैं एक दिन में बन किया है सभी self defendant है इस पर क्योंकि LED जो है खुद अपनी जला कर देती है आपको RZB और जो चक्री है उसमें भी खुदी IC उसमें लगी हुई है तो हमें यहाँ पर और ज्यादा अलग से कोई भी यहाँ पर करनेट करने की जुरूद नहीं पड़ी है तो यह देखिए हम पर हमारे जो LED है मैंने फाइब बोल्ड जो फोन के चार्जर से चला रहा हूं और जो 92 LED है टोटल यानि की बानबे LED है टोटल जितनी भी जो जल रही है यह बानबे LED जो है मैं चला रहा हूं चार्जर से ठीक है अब यहाँ पर मैं चक्री को लगाँगा तो चक्री को चलाने के लिए हमें 12 बोल्ड की जुरूद देने की पड़ेगी तो उसको 12 बोल्ड देने के लिए मैं यहाँ प अब हमने प्लस वायर डाल दिया और अब हमने अब माइनस वाला डाल दिया अधेटे के लिए सेके हम आप चक्री को अच्यों तरीके से लगा देना है जैसे हम लगाते हैं मतलब सेंटर आप देख लिए मार्क करके पूरे अच्छे तरीके से इसको देना है हमें 12 बोल्ड और जो हमारी LED है उसको देना हमें 5 बोल्ट तो 5 बोल्ट हम चार्जर से दे देंगे 12 बोल्ट के लिए adapter की जुरुत पड़ेगी वायर हमने पीछे की तरफ निकाली दिये है आप यहां पर इसे चाहें तो सीसा बगरा भी लगा सकते हैं यह हमारी light है जो की 12 बोल्ट पर जलती है ठीक है इसका adapter मैं यहां पर लगाऊंगा इस चक्री में तो इसे भी connect कर देते हैं उसके बाद आप देख लीजिए कि जलता कैसे तो जैसे कि आप यहां पर देख पार है चक्री इस तरीके से जलता है इसमें LED वगरा लगी हुई है अब हमारा जो light है वो भी बंद हो चु और अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे यहां पर RGB नहीं चाहिए ठीक है ना मुझे यहां पर color चाहिए जैसे red हो गया single red होता है green होता है blue होता है और white होता है तो मुझे यह color चाहिए यहां पर चलाने के लिए तो यह कैसे बनाने है तो इसकी अगर आप चाहते हैं तो मु पर जो की LED जो हमारी white color की LED, red color की LED जो होंगी उनको यहां पर लगाना होगा, फिर उसके बाद हमें chaser की connection करने होंगे, और फिर जो है बो chaser की मदद से जलने लग जागा, जो की काफी अच्छी बात है मेरे हिसाब से, और मुझे मालूम है, जब बो chaser की मदद से जलेगा, उस LED काफी अच्छी तरीके से जलने लग जाएंगी, और आपको पता ही है कि हम extra एक circuit से लेकर आ रहे हैं, उसे जला रहे हैं, तो वो भी circuit जो है, 70 रोपे के आसपास का आता है, मैंने मार्केट में पता कर लिया था, जब मैं चक्री लेने गया था, तब ही मैंने मार्केट में पूछ लिया था, तो उन्होंने बोला था, कि हमारे पास 70 रोपे का है ये, और आपकी तरफ पता नहीं मुझे कितनी का मिलेगा, आप इसे online भी order कर सकते हैं, Amazon, Flipkart दोनों जगा पर ये मिल जाता है आपको, और पता नहीं है, पर कितनी का मिलेगा, बढ़ आपको मिल जाया तो मैं आपको उन्होंन तरीकी की वीडियो बना कर दे दूँगा, तो ये से कि आप देख पा रहे होंगे, ये बारे बोल्ड का अडेप्टर है, ये जो लाइन है, ये फाइब बोल्ड ही है, चार्जर से मैंने दी हुई है, ठीक है, अब आप मुझे ये बता दीजे, कहीं